Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे rajnitishastra के पांचवें चैप्टर के बारे में। आप जानते हैं कि इससे पहले चार चैप्टर ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें बहुत सारे चैप्टर्स हम लोगों ने देख लिए। हम लोगों ने प्रथम चैप्टर के अंतर्गत क्या पढ़ा भाई? हम लोगों ने प्रथम चैप्टर के अंतर्गत उत्तर औपनिवेशिक भारत में लोकतंत्रीकरण की प्रक्रिया और लोकतंत्र के विभिन्न आयाम यानी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आयाम के बारे में देखा। सेकंड चैप्टर में हम लोगों ने स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से भारतीय राजनीतिक व्यवस्था को आकार देने वाले जो विभिन्न कारक रहे हैं, फैक्टर्स रहे हैं, उनके बारे में समझा। थर्ड चैप्टर में हम लोगों ने अर्धसंघवाद और गठबंधन की राजनीति के बारे में जाना। फोर्थ सेमेस्टर में दो तीन दिन पहले वीडियो मैंने दी है, उसमें हम लोगों ने क्या देखा, भारत में राजनीतिक दल और दलीय व्यवस्था क्या होती है, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। अब पांचवें चैप्टर में हम लोग आज चर्चा करेंगे लोकतांत्रिक या लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का प्रभाव। मतलब कि विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है, सत्ता को छोटे छोटी इकाइयों में बांट देना। जैसे कि ग्राम पंचायत, जैसे एक होता है शहरी निकाय और एक होता है ग्रामीण निकाय। दो संशोधन हुए हैं, एक हुआ है तिहत्तरवां संविधान संशोधन और एक हुआ है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन एक प्रकार से इसके बारे में समझना है। मैं आपको अगर ओवरऑल थोड़ा बहुत आपको समझाने का प्रयास करूं, पूरा ओवरव्यू देने का प्रयास करूं, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है ये ग्राम पंचायतों से रिलेटेड है। ग्राम पंचायत मतलब कि ये ये ग्रामीण निकाय से रिलेटेड है, यानी ग्राम एक प्रकार से जो निकाय हैं, ग्राम निकाय में तीन चीज़ें आती हैं, एक ग्राम पंचायत, एक क्षेत्र पंचायत और एक जिला पंचायत। इस अकॉर्डिंग आप देखते हैं जो व्यक्ति गांव के होंगे उनको पता होगा ग्राम पंचायत में एक प्रधानी का चुनाव होता है। ठीक है, आप अगर ये ना जानते हो तो एक अभी वेब सीरीज बड़ी ट्रेंडिंग में रही है जिसमें गाना आता है कि जो है ललना हमार महाराज हुई हैं, सिरवा के ताज हुई हैं, ऐसे गाना नहीं, ये राजा जी एकरे तो राहल ज़रूरत मुहूर्त खूबसूरत हो, एक गाना आया नहीं पंचायत थ्री वेब सीरीज़। तो पंचायत थ्री में आप देखेंगे वो पंचायत बेसिकली ग्राम पंचायत से ही रिलेटेड है और वहाँ पर जब आप देखेंगे तो वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। या गांव से आप होंगे तो आपके गांव में प्रधानी का चुनाव होता है। बिहार वगैरह में जिसको मुखिया का चुनाव कहते हैं, वही ये उत्तर प्रदेश में प्रधानिक चुनाव होता है। तो प्रधान गांव का मुखिया होता है। इसके बाद में एक क्षेत्र होता है, जैसे एक प्रखंड होता है, उस प्रखंड पर एक ब्लॉक होता है, ब्लॉक जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, उस ब्लॉक का एक प्रमुख होता है। उस ब्लॉक प्रमुख को चुनते कौन है, बीडीसी लोग चुनते हैं। यानी कि जो क्षेत्र पंचायत के जो उम्मीदवार होते हैं अलग अलग क्षेत्र के, वो तमाम प्रकार के बीडीसी मिलकर के एक पूरा का पूरा क्या बनाते हैं, एक ब्लॉक बनाते हैं। और उसी ब्लॉक में एक प्रकार से किसी एक व्यक्ति को वोट देते हैं, वह व्यक्ति जीत जाता है, वही ब्लॉक प्रमुख होता है। फिर इसके बाद में ब्लॉक स्तर से ऊंचा होता है जिला स्तर। जिला स्तर पर एक पंचायत होती है, जिला पंचायत जिसको कहते हैं। जिला पंचायत में क्या होता है कि तमाम प्रकार के जिला पंचायत सदस्य के एरिया के लोग लड़ते हैं और उसके बाद में जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव होता है। जिला पंचायत के जो सदस्य होते हैं वो जिला पंचायत के अध्यक्ष को वोट देते हैं और इस तरीके से जिला पंचायत के अध्यक्ष का एक प्रकार से चुनाव कर लिया जाता है। इस तरीके से त्रिस्तरीय जो ग्रामीण पद्धति का एक प्रकार से चुनाव है या सत्ता को एक प्रकार से जिला, एक जिले में सत्ता को तीन हाथों में बांट देना ही सत्ता का विकेंद्रीकरण होता है। सत्ता का केंद्रीकरण होता है, इसका मतलब कि कई लोगों के हाथ हाथ में सत्ता है। मान लेते हैं कोई ऐसा राज्य है, कोई ऐसा समाज है जहाँ पर सत्ता कई लोगों में बटी हुई है, सभी लोग शासन कर रहे हैं। अब ऐसी स्थिति में एक प्रकार से अगर उन सभी लोगों के हाथों से सत्ता को छीन करके किसी एक व्यक्ति के हाथ में सत्ता दे दी जाएगी तो वो सत्ता का क्या होगा, केंद्रीकरण होगा। सत्ता का क्या क्या होगा, वो केंद्रीकरण होगा। लेकिन जब हम एक हाथ में सत्ता बटी हुई है, उस एक सत्ता को हम कई छोटे-छोटे एक प्रकार से एरियाज में डिवाइड करके कई लोगों के हाथ में सत्ता को दे दें तो वो होता है सत्ता का विकेंद्रीकरण। जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ shukla study point पर, ये मेरा चैनल है, अब मैं इस पर खुद ही पढ़ा रहा हूँ, सत्ता का केंद्रीकरण है अभी। अब इस पर मैं अभी अलग-अलग फैकल्टी के टीचर रख लूँ, तमाम प्रकार के टीचर, और सभी को एक एक विषय बांट दूँ तो वो क्या हो जाएगा, वो सत्ता का विकेंद्रीकरण हो जाएगा कि भाई अपने सब्जेक्ट का आप मालिक हैं, अपने सब्जेक्ट का आप मालिक हैं। ठीक है, ये होता है सत्ता का विकेंद्रीकरण। सत्ता का केंद्रीकरण कि सब कुछ अपना कर लो या सब कुछ एक प्रकार से आप ही देख रहे हैं, तो सत्ता का केंद्रीकरण वो होता है। तो यही आपको इसमें पढ़ना है, सत-, लोकतांत्रिक विभेदी मतलब विकेंद्रीकरण का क्या प्रभाव पड़ता है, जिसमें हम शहरी निकायों के बारे में, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत के बारे में जानेंगे और स्थानीय स्वशासन के बारे में समझेंगे। ठीक है, अच्छा, ग्रामीण और शहरी निकाय के बारे में, शहरी निकाय में शहरों में भी एक प्रकार से होते हैं ऐसे, तो उन, उन दोनों को हम समझेंगे इसी चैप्टर्स के माध्यम से। हालांकि ये चैप्टर नंबर 5 में ही सब कुछ पढ़ना है, लेकिन चूंकि ये चैप्टर बड़ा है इसीलिए मैंने एक प्रकार से छोटे-छोटे टॉपिक्स के माध्यम से, तो आज हम केवल ये समझेंगे कि स्थानीय स्वशासन क्या होता है, स्थानीय स्वशासन का अर्थ क्या होता है, परिभाषा क्या होती है, स्थानीय स्वशासन का महत्व क्या है, और जिसमें ग्राम पंचायतों के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी दूंगा। फिर इसके जो अगली क्लास आएगी चैप्टर नंबर 6, उसमें हम लोग चर्चा करेंगे ग्राम पंचायतों का गठन कैसे होता है, ग्राम पंचायत के चुनाव के लिए कितना क्षेत्र, ग्राम, एक ग्राम कितना एरिया को कहा जाता है उसको मैं बताऊंगा, ग्राम पंचायतों के लिए जनसंख्या कितनी होनी चाहिए, कैसे कैसे वोट मिलता है, और ग्राम प्रधान के अंडर में कौन-कौन से काम आते हैं। अब अगर इस वीडियो को आप देख लेंगे तो आपको ये पता चलेगा, मतलब 6 वाले चैप्टर में, कि जो ग्राम प्रधान होते हैं वो कितना एक प्रकार से आप भ्रष्टाचार गांव में करते हैं, ठीक है, कितना काम उनके जिम्मे पर होता है और कितना काम करते हैं, ये आप उस समय जान पाएंगे जब ये मैं पूरी चीज़ें आपको कल समझाऊंगा या अगले वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, फिर उसके बाद में हम ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत तीनों को एक ही वीडियो में 6 नंबर चैप्टर में देखेंगे। फिर उसके बाद में सातवां चैप्टर जब आएगा आपका, सातवें चैप्टर में हम लोग चर्चा करेंगे, अ, जो है जो शहरी निकाय हैं उनके बारे में। ठीक है, तो इस तरीके से हम पूरा विस्तार से चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे और उसके साथ ही साथ हम 73वां और 74वां संविधान संशोधन, 73वां संविधान संशोधन जो है वो ग्रामीण एरिया से रिलेटेड है, 74वां संविधान संशोधन जो है वो एक प्रकार से किससे रिलेटेड है, वो आपका शहरी निकायों से रिलेटेड है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर, ये बात क्लियर हो गई आपकी।
तो बीए के फिफ्थ सिक्स मतलब 3rd semester में अगर आप हैं, राजनीति विज्ञान आपका सब्जेक्ट है, तो नवीनतम बैच जो प्रारंभ है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चैप्टर नंबर 5 ये चल रहा है क्लास। आपको बता दूं कि एक प्रकार से अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ भी नहीं है, सारे सब्जेक्ट की क्लासेस हमारे चैनल पर होती हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, मात्र और मात्र 100 रुपीज़ में आपको सारी व्यवस्थाएँ दी जाएंगी। इक्यानवे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, जैसे यहाँ पर ये वीडियोस देख रहे हैं, कुछ वीडियोस, अ, उन लोगों को प्राइवेट फॉर्म में मिलेंगी जो कोर्स लेंगे। ठीक है, देखिए 100 रुपीज़ की अगर बात की जाए तो 100 रुपीज़ में ही आपको एक प्रकार से विभिन्न चैप्टर्स के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। पीडीएफ नोट्स के अलावा model paper के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, मैराथन क्लास की पीडीएफ नोट्स मिलेगी, mahasangram revision class की पीडीएफ नोट्स मिलेगी। आप तो mahasangram revision class से परिचित होंगे। इस तरीके से ऑब्जेक्टिव और लिखित, यानी कि अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय टाइप के model paper हों, चाहे ऑब्जेक्टिव model paper हों, सबके एक प्रकार से आपको नोट्स मिलेंगे। आपको 2024 वाले लेक्चर्स मिल जाएंगे। इसके अलावा 2024 के लेक्चर्स के अलावा आपको और भी तमाम प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो होगी ये यहाँ पर मिलती रहेगी। जैसे आपका political science सब्जेक्ट है एक, इसके अलावा आपके दो और मेजर सब्जेक्ट होंगे उनकी भी तैयारी हो जाएगी, एक माइनर सब्जेक्ट होगा उसकी भी, और एक आपका को करिकुलर सब्जेक्ट हो गया जिसके बारे में आप जानते होंगे। प्रथम सेमेस्टर में जैसे आपने फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन पढ़ा, आपने जैसे, अ, जो है सेकंड सेमेस्टर में फर्स्ट एड एंड हेल्थ पढ़ा, ऐसे ही 3rd semester में आपको human values and environmental studies पढ़ना होता है, तो उसकी भी तैयारी यहाँ पर विधिवत तरीके से हो जाएगी। तो इसको लेकर के परेशान नहीं होना, तुरंत एसएमएस करें इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ और कोर्स ज्वाइन कर लें मात्र 100 रुपीज़ में। बहुत बढ़िया ऑफर इस समय चल रहा है, जितने लोग अगर जुड़ जाएंगे उतना उनका ही फायदा होगा। फटाफट से आप लोग ज्वाइन करके विधिवत जानकारी ग्रहण कर सकते हैं। अब आइए हम पाँचवें चैप्टर के बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि इसको हम कैसे समझेंगे। ये मैंने आपको बताया था, ये लंबा चैप्टर है, इसको मैं थोड़ा सा बारीकी के साथ और थोड़ा कई वीडियोज़ के माध्यम से इसको मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा। जैसे कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का प्रभाव क्या पड़ता है। अच्छा, लोकतांत्रिकरण का या लोक भी लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का प्रभाव ये पड़ा कि शहरी और स्थानीय निकाय में एक प्रकार से शासन बढ़ जाता है। ठीक है, तो शहरी निकाय के बारे में और स्थानीय निकाय, जिसको एक प्रकार से आप ग्रामीण निकाय कहते हैं, दोनों के बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे। भारतीय संविधान का 73वां संविधान संशोधन और 74वां संविधान, संविधान संशोधन जो हुआ है, अ, त-, 73 और 74 अमेंडमेंट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इसके बारे में समझा करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इम्पैक्ट क्या पड़ा डेमोक्रेटिक, अ, डिसेंट्रलाइजेशन का, ठीक है, urban and local self government के बारे में जानने का प्रयास करेंगे बहुत ही बारीकी के साथ। सबसे पहले हम लोग आज की वीडियो के माध्यम से जो समझेंगे वो ये समझेंगे कि स्थानीय स्वशासन क्या होता है, फिर इसके बाद में हम और चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे। स्थानीय स्वशासन किसे कहते हैं, यानी कि एकदम से स्थानीय स्वशासन में इस तरीके से ग्राम पंचायतों, क्षेत्र पंचायतों से बांट देना, ये एक प्रकार से बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें थी। इसको लेकर के कई समितियां बनाई गई, बलवंत राय मेहता समिति बनाई गई और भी कई समितियां इसमें निर्माण करी गई। ठीक है, पहला पॉइंट हम समझेंगे स्थानीय स्वशासन क्या है, इसका क्या अर्थ है और इसकी क्या परिभाषा है, ठीक है। Meaning and definition of local self government. Local self government क्या होती है, ये प्रश्न परीक्षा में पिछले वर्ष कई uh, जो है विश्वविद्यालयों के पर्चे में आया था, पेपर में पूछा गया था, इसको समझे। देखिए, भारत की विशालता के कारण यहाँ की शासन व्यवस्था को तीन स्तरों में विभक्त किया गया है। क्योंकि भारत एक प्रकार से बहुत बड़ा देश है, तो देश के कोने-कोने में तमाम प्रकार के गांव हैं, तमाम प्रकार के एरियाज़ हैं, तो उन एरिया में एक प्रकार से जनप्रतिनिधि जो हैं एक प्रकार से ज़रूरी हैं। इसी दृष्टिकोण से किया गया। केंद्र सरकार सबसे उच्च स्तर पर होती है यहाँ पर, दूसरी सरकार होती है राज्य स्तर पर काम करती है, ठीक है। तो एक तो केंद्र सरकार जैसे मोदी जी की सरकार, यूपी में योगी जी की सरकार, तो ये दो स्तर तो आपको पता होगा। एक इन दोनों सरकारों के अलावा तृतीय स्तर पर एक और सरकार काम करती है, जिसकी परिधि में या जिसके एक प्रकार से अंडर में, परिधि माने अंडर, जैसे ये वृत्त हो गया, वृत्त की परिधि क्या होती है, ये पूरी की पूरी एरिया ही वृत्त की परिधि होती है, इसको टू पाई आर बोलते हैं, ठीक है। वृत्त की परिधि का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो जो एक प्रकार से तीसरी सरकार होती है या तृतीय सरकार जो होती है तृतीय स्तर की, उसकी परिधि में कौन-कौन आता है, ग्राम पंचायतें और नगर पंचायतें आती हैं। तो ग्राम के यानी गांव के और नगरों के निवासी जो होते हैं वो तृतीय सरकार के अंतर्गत आते हैं। तो ग्राम पंचायतों की अगर बात की जाए तो ये एक प्रकार से तीन में बटी हुई है। ग्राम, ग्राम एरिया जो होती है उसमें ग्राम पंचायत, जिला पंचायत और क्षेत्र पंचायत है। नगर पंचायत भी इस तरीके से बटा हुआ है, पूरा विस्तार से हम जानेंगे, ठीक है। इसे ही स्थानीय स्वशासन की इकाई दी जाती है, यानी कि बेसिकली ग्राम पंचायतों को और नगर पंचायतों को अगर मिला लें, ठीक है, तब जा कर के क्या होता है, इसी को स्थानीय स्वशासन कहते हैं कि स्थान विशेष के हिसाब से वहाँ पर सरकार बनाई जाए, वहाँ पर एक प्रकार से का, जैसे गाँव का सरकार कौन होता है, गाँव के सरकार प्रधान होते हैं। अच्छा, प्रधान पर नज़र रखने के लिए एक सचिव का पद भी है जो कि एक प्रकार सरकारी होते हैं, सेक्रेटरी जिनको आप कहते हैं। जैसे आपको अगर, अ, परिवार रजिस्टर नकल बनवानी हुई, आपको निवास प्रमाण पत्र बना बनवाना हुआ तो सेक्रेटरी की मोहर उस पर, आय प्रमाण पत्र बनवाना हुआ तो सेक्रेटरी के दस्तखत मोहर की बड़ी ज़रूरत पड़ती है। तो प्रधान और सेक्रेटरी ये दोनों, जैसे कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री होते हैं, ऐसे समझो राष्ट्रपति जो है वो सचिव के रूप में होता है यानी सेक्रेटरी होता है, और जो प्रधान होता है प्रधानमंत्री के रूप में होता है। वास्तविक शक्तियाँ प्रधान के हाथों में निहित होती हैं और सिग्नेचर वगैरह के काम सेक्रेटरी करता है। सेक्रेटरी बेसिकली प्रधान के अंदर दब करके ही काम करते हैं। ऐसे आप देखते हैं चूँकि प्रधान जो होते हैं गाँव वगैरह के थोड़े बड़े कद के लोग होते हैं, तो वो सेक्रेटरी उनके अंदर में उनके ही घर पर बैठे रहते हैं और सारा काम करवा देते हैं, ठीक है। यानी कि प्रधान और सेक्रेटरी दोनों एक प्रकार से ग्राम स्तर के, तो एक जनता चुनती है और एक सरकार के द्वारा चुन करके यहाँ पर भेजा जाता है, क्लियर, ताकि वो एक प्रकार से जो प्रधान है उनके काम पर नज़र रखे।
तो स्थानीय स्वशासन में क्या चीज़ें शामिल होती हैं? देखिए, एक केंद्र सरकार हो गई, एक राज्य सरकार हो गई और एक तीसरी सरकार है जिसको स्थानीय स्वशासन कहते हैं। उसमें जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ग्राम पंचायत जो कि ग्राम स्तर के निकाय हैं और कुछ एक प्रकार से नगर स्तर के निकाय, ये सब इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था मात्र केंद्र और राज्य सरकारों तक ही सीमित नहीं है, वरन इसका विस्तार स्थानीय स्तर पर भी हुआ है। और ये स्थानीय स्तर पर जो हुआ है वही ग्राम और एक प्रकार से नगरों के निवासियों के लिए बेसिकली क्षेत्र स्तर पर या स्थान विशेष के हिसाब से किया गया। स्थानीय स्वशासन की अगर बात की तो इसका अर्थ क्या होता है? उस शासन से होता है या उस शासन से स्थानीय स्वशासन का अर्थ लगाया जाता है जिसका संचालन स्थानीय जनता के माध्यम से होता है, यानी कि वहाँ पर जहाँ पर जो जनता रह रही होती है उस एरिया में वो जनता डिसाइड करती है कि हमारी सरकार कौन बनेगी, ठीक है, या हमारे ऊपर शासन कौन करेगा। तो प्रधान चुनती है, वो ब्लॉक प्रमुख चुनती है, वो एक प्रकार से जिला पंचायत के सदस्य को चुनती है। स्थानीय जनता अपने प्रतिनिधियों का चयन वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष रूप से गुप्त मतदान के माध्यम से करती है, यानी वोट आप अगर आप प्रधानी का डालेंगे तो खुला वोट नहीं डाल सकते हैं। बहुत सारे लोग हमारे गांव में प्रधानी चुनाव हुआ तो गए प्रधान, प्रधान हमारे इधर के जो है थोड़े बड़े कद के हैं, उनके यहाँ ब्लॉक प्रमुख ही भी उन्हीं के यहाँ है, विधान परिषद के सदस्य भी रहे हैं, ठीक है, एमएलसी, इसके अलावा और भी तमाम प्रकार की जो है पदवी उनके घर में है, तो थोड़े बड़े कद काठी के हैं, इधर एरिया में उनका मान सम्मान ज़्यादा है। तो वहाँ पर एक प्रकार से जब कोई गांव वगैरह में कोई काम पड़ता तो मदद करते हैं सभी लोगों की। तो उसमें क्या होता है कि भाई एक व्यक्ति बहुत ज़्यादा वो थोड़ा विरोध में थे, मतलब एक यादव जी थे, तो वो एक प्रकार से गए, कहे कि खुला वोट देंगे आपकी, आप, आपकी प्रधान जी आपको। कहा ठीक है, ठीक है, अरे दे देना, खुला की क्या ज़रूरत है। तो वो एक प्रकार से यादव जी थोड़ा सा टाइट थे, थोड़ा दिया हुआ बनाए थे बढ़िया से, गए वोट डाल करके आए, पर्चा निकाल लाए वहाँ से जो बैलेट पेपर होता है, ठोके मोहर, उसके बाद पर्चा निकाल लेकर के आए। अब बाहर दिखा, प्रधान जी देखो यहाँ डार आयन है ओटवा, ओटवा डार देने देख लियो, यहाँ देखो। पुलिस वाले खड़ा दो तीन सोटा मारे, पक साले निकल इधर से तुरंत। वहाँ पे पोलिंग पे हम लोग थे, कहा क्या ज़रूरत थी भाई दिखाने की, अरे डाला वो ठीक है, डाल दिया, कोई बात नहीं। तो ये भैया जो सत्ता होती है ना, इसमें जब जैसे प्रधानी चुनाव था तो मैंने यादव जी का कहानी आपको बताई, तो जब खुला वोट डालें तो पुलिस वाले ने उनको क्या किया, दो तीन डंडा, कहा कि चलो भाई। अब ये नहीं होता कि आप खुला वोट, इसीलिए यहाँ पर सादा सीधा सीधा कि प्रत्यक्ष रूप से चुनाव होगा, यानी कि आपके सामने होगा कि ये प्रधान है, ये प्रधान ही लड़ रहे हैं। अब नहीं कि प्रधानिक चुनाव हो रहा है, प्रधान जो होंगे वो एक प्रकार से कोई दूसरा प्रधान वोट देंगे तब कोई दूसरा बनेगा, तब हम पे शासन होगा। नहीं, प्रधानी वोट पड़ा तो प्रधान जिसको आप वोट दे रहे हैं वही प्रधान बनेगा, और यानी कि प्रत्यक्ष चुनाव होता है, इसमें जनता डायरेक्ट चुनती है अपने प्रधान को, अपने ब्लॉक प्रमुख को, अपने बीडीसी, जो होते हैं उनको और अपने जिला पंचायत को, ठीक है। ऐसे नगर निगम में क्या होता है, नगर पालिका परिषद का चुनाव होता है, नगर पंचायत का और नगर निगम का चुनाव होता है। तीन स्तर पर ये भी नगरों पर और तीन स्तर एक प्रकार से ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत या न्याय पंचायत आप कह सकते हैं, जिला पंचायत बोल सकते हैं बेसिकली, तो इस पर चुनाव होता है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। कुल मिलाकर के अगर आप देखें तो ये जो चुनाव एक प्रकार से होता है ये गुप्त मतदान के हिसाब से होता है, यानी कि यहाँ पर जो वोट डाला जाता है वो छुपा करके डाला जाता है, वो कटघरा होता है, उसी में जा करके आप मोहर लगाना होता है। ये प्रतिनिधि स्थानीय जनता की समस्याओं का निवारण करते हैं। स्थानीय स्वशासन में पंचायती राज की संस्थाओं की अगर बात की तो उसमें ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, क्षेत्र पंचायत, न्याय पंचायत और जिला पंचायत। बेसिकली तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक ग्राम सभा या ग्राम पंचायत एक ही बात, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत, ये एक प्रकार से तीन स्तर पर ये होती हैं। ये और नगर निकायों की अगर बात की है तो नगर निकायों में तीन, नगर पालिका परिषद, नगर पंचायत और नगर निगम, ये एक प्रकार से शामिल किया जाता है इसको, ठीक है। इस तरीके से ये नगर स्तर पर और वो गांव स्तर पर ये स्थानीय स्वशासन होता है, जो कि अलग-अलग समितियों की सिफारिश पर एक प्रकार से ऐसी व्यवस्था करी गई। ईश्वरी लाल या ए लाल जी कहते हैं कि स्थानीय स्वशासन सरकार के कानून के द्वारा निर्मित एक शासकीय इकाई होती है, जिसमें नगर या गांव की जनता के द्वारा जो चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं, यानी गांव का अगर प्रधानी चुनाव हो तो गांव के लोग चुनेंगे, नगर पालिका परिषद का चुनाव हो तो नगर नगर के लोग चुनेंगे, ठीक है। तो कुछ एरिया नगर पालिका में होते हैं जहाँ पर शहर वगैरह होते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं और जो अपने क्षेत्र की सीमा में जन कल्याण यानी जनता का क्या करते हैं, जनता का कल्याण के लिए प्राप्त अधिकारों का प्रयोग करते हैं, यानी उनको कुछ अधिकार मिलते हैं, प्रधान या ब्लॉक प्रमुख को, इन सभी को वो अपने हिसाब से काम करते हैं। लॉर्ड ब्राइस जो कि बड़े अच्छे विद्वान माने जाते हैं राजनीति विज्ञान के, इन्होंने कहा कि स्थानीय स्वशासन प्रजातंत्र का सर्वश्रेष्ठ विद्यालय होता है। क्या? स्थानीय स्वशासन जो होता है ये लोकतंत्र का सर्वश्रेष्ठ विद्यालय होता है, यहीं से लोकतंत्र के एक प्रकार से झांकी हमको दिखती है, ठीक है। इसके अलावा स्थानीय स्वशासन की क्या आवश्यकता है, क्यों ज़रूरत पड़ी हमको इसकी, ठीक है, इसके महत्व को हम समझने का प्रयास करते हैं। आवश्यकता और महत्व यानी importance and importance and needs, needs and importance of local self government, ठीक है। देखिए प्रारंभिक काल में क्या था कि केंद्रीय शासन छोटे होते थे, वे समस्त मुद्दों का प्रबंध किया करते थे। यानी पहले भारत, चूंकि अब आजकल बहुत सारे राज्य भारत में हैं, ऐसे में क्या होता है कि भाई स्थानीय स्तर पर शासन करना या स्थानीय जनता की समस्याओं को एक प्रकार से जान पाना केंद्र सरकार या राज्य सरकार के बस की बात नहीं। ऐसे में स्थानीय स्वशासन की ज़रूरत बहुत पड़ी, ठीक है।
इसलिए उन्हें स्थानीय स्वशासन का नाम दिया जाता था। वर्तमान में बड़े बड़े केंद्रीय राज्य स्थापित हो चुके हैं। इनके द्वारा स्थानीय स्तर पर परेशानियों को हल करना असंभव है। इन परेशानियों का हल स्थानीय संस्थाएँ ही कर सकती हैं। स्थानीय स्तर पर की, स्थानीय स्तर की आवश्यकता और महत्व को निम्नवत स्पष्ट किया जा सकता है। यानी कई मुद्दों के माध्यम से कई पॉइंट टू पॉइंट हम चीज़ों को जानेंगे और समझेंगे कि आखिरकार इसकी आवश्यकता क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। पहली आवश्यकता या इंपॉर्टेंस स्थानीय स्वशासन की ये रही कि भारत में क्या है, स्वस्थ लोकतांत्रिक रीति रिवाजों को स्थापित करने के लिए स्थानीय स्वशासन जो है वो एक प्रकार से ठोस आधार प्रदान करता है, जिससे क्या होता है कि जनता का कल्याण, जनता पर निगरानी सरकार के जो जन मतलब सरकार के जो लोग होते हैं वो भी रखते हैं, और जो आपके चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं जिसको आप अपना जानते हैं उनको प्रधान बनाते हैं, और वो प्रधान आपकी बातों को एक प्रकार से अपने एरिया की जो समस्याएँ होती हैं उनको आगे तक पहुँचाता है, और वो समस्याएँ एक प्रकार सरकार के नज़र में आती हैं और उन समस्याओं का समाधान एक प्रकार से किया जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि आपका एक प्रकार से एक प्रतिनिधि जो आपके घर का है, आपके परिवार का है, उसको आप प्रधान चुनते हैं और वो आपकी समस्याओं को हल करने के लिए तत्पर रहता है हमेशा। क्योंकि हर पाँच साल बाद चुनाव होता है प्रधानी का भी, और दोबारा से अगर प्रधान आपके जो है मुद्दों पर खरा नहीं उतरता है तो उसको आप हटा भी सकते हैं पद से, दूसरे को एक प्रकार से आप जिता सकते हैं। इसमें शासन की बागडोर जनता के हाथों में पहुँच जाती है। यह जनता की एक प्रकार से सहभागिता निर्धारित करता है। स्थानीय स्वशासन में कार्यरत लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति लगन एवं उत्साह में बढ़ोतरी होती है। लोग ये चाहते हैं कि हम जितना काम करेंगे तो अगली बार हमको एक प्रकार से उतने अच्छा वोट मिलेगा। ठीक है। दूसरी बात, स्थानीय स्वशासन की नौकरशाही की बुराइयों को ख़त्म करने में विशेष भूमिका होती है। ठीक है। स्थानीय संस्थाओं में जनता की प्रत्यक्ष भागीदारी से प्रशासन में नौकरशाही और भ्रष्टाचार जैसी बुराइयाँ पैदा नहीं होती हैं। ठीक है। अगर लोकतंत्र में एक प्रकार से क्या होता है, जनता डायरेक्ट अगर इन्वॉल्व हो रही है तो ये स्थानीय स्वशासन के द्वारा क्या होता है कि जनता को लगता है कि हाँ, हम एक प्रकार से हमारी बात सरकार तक पहुँच रही है, क्योंकि आपकी बात प्रधान तक जाएगी, प्रधान उसको और आगे बढ़ाएगा, ठीक है, और वो एक प्रकार से और आगे बढ़ाएगा। इस तरीके से चीज़ें होती हैं। ठीक है। तीसरी बात, प्रजातंत्र का मूलभूत और मौलिक सिद्धांत यह है, यानी लोकतंत्र का, कि सत्ता का ज़्यादा से ज़्यादा विकेंद्रीकरण होना चाहिए, यानी सत्ता एक प्रकार से कई लोगों के हाथों में बटी रहे ताकि कोई एक प्रकार से तानाशाही जैसी व्यवस्था ना हो पाए। और सत्ता की विकेंद्रीकरण का ही एक परिणाम है, या सत्ता के विकेंद्रीकरण के द्वारा ही एक प्रकार से स्थानीय स्वशासन जैसी एक प्रकार से व्यवस्था संभव हो पाई भारत में। स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं में विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया को पारित किया गया है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें हैं।
इसके अलावा अगर और देखें तो चौथा पॉइंट ये है कि जनता जो है अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से केंद्र और राज्य स्तर पर शासन के कार्यों या कार्यों को संचालित करती है। शासन के कामों में अप्रत्यक्ष भागीदारी होती है, लेकिन स्थानीय स्तर पर स्थानीय निवासियों की शासन संचालन में अप्रत्यक्ष भागीदारी होती है। कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि आप भले ही डायरेक्ट जनता नहीं काम करती, लेकिन प्रधान जो होते हैं वो आपके चौदह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार जो वोटर होते हैं उनका एक प्रकार से उनकी बातों को सरकार तक पहुँचाते हैं, ठीक है। जैसे सांसद लगभग दस लाख या बीस लाख या पंद्रह लाख लोगों का एक प्रकार से वोट होता है और उसके बाद में वो पहुँचाते हैं। ऐसे ही विधायक होते हैं, ठीक है। तो ये सब एक प्रकार से विधायक जो होते हैं वो राज्य सरकार तक पहुंचाते हैं बात, सांसद जो होते हैं केंद्र सरकार तक पहुंचाते हैं, और जो आपके ब्लॉक प्रमुख, जिला पंचायत के अध्यक्ष और एक प्रकार से ग्राम प्रधान होते हैं, ये एक प्रकार से स्थानीय स्वशासन के हिसाब से ये अपनी सरकार तक बात पहुंचाते हैं और एक प्रकार से राज्य सरकार और केंद्र दोनों तक पहुंचाते हैं। प्रशासन स्थानीय लोगों की शासन में भागीदारी की वजह से स्थानीय आवश्यकताओं के प्रति ज़्यादा संवेदनशील हो जाएगा। इससे प्रशासन, इसके अलावा स्थानीय स्वशासन लोकतांत्रिक सरकार को स्थापित करता है। इससे प्रजातंत्र को मजबूती मिलती है। यह स्थानीय लोगों का को प्रशासन में अर्थपूर्ण भागीदारी निभाने का मूलभूत ट्रेनिंग यानी प्रशिक्षण देता है। इसके द्वारा उन्हें लोकतांत्रिक विधियों के बारे में, लोकतांत्रिक यानी जो डेमोक्रेटिक मेथड है उनके बारे में, डेमोक्रेटिक जो थेरीज़ हैं उन थेरीज़ के बारे में, उनके विषय में ट्रेनिंग या प्रशिक्षण मिलता है, जिससे लोगों को पता चलता है कि भाई ये लोकतंत्र क्या है और लोकतंत्र की जो विशेष तरीके की मेथड या विधियाँ होती हैं उनको लोग जान पाते हैं, ठीक है। इसके अलावा स्थानीय स्वशासन की इकाई लोकतंत्र की प्रयोगशालाएँ हैं। ये भारत के व्यक्तियों को अपने राजनीतिक अधिकारों के उपयोग की शिक्षा प्रदान करती हैं। तो कुल मिलाकर के कहीं ना कहीं पे व्यक्तियों को अपने राजनीतिक अधिकार, व्यक्ति के क्या अधिकार हैं, उन व्यक्ति क्या एक प्रकार से व्यक्ति के मौलिक अधिकार क्या है, उनके क्या अधिकार है, सरकार एक प्रकार से व्यक्तियों के लिए क्या क्या करती है, ये सब चीज़ें लोग जान पाते हैं। इसके अलावा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के सदस्य तथा पदाधिकारी स्थानीय समाज एवं राजनीतिक व्यवस्था के मध्य काम करते हैं। इन स्थानीय पदाधिकारियों के योगदान के बिना राष्ट्र के निर्माण का कार्य असंभव है तथा सरकारी कर्मचारी अपने उत्तरदायित्वों का समुचित पालन नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में स्थानीय स्वशासन की जो संस्थाएँ हैं उनके सदस्य और पदाधिकारी स्थानीय समाज और राजनीतिक व्यवस्था के बीच में काम करते हैं, तो वो एक प्रकार से समाज के बारे में जानते हैं, समाज की चीज़ों के बारे में जानते हैं, हर एक चीज़ के बारे में वो समझते हैं और जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा किसी क्षेत्र विशेष के व्यक्तियों को ही अपने क्षेत्र की समस्याओं की जानकारी होती है, वे व्यक्ति की उचित निर्णय ले सकते हैं, ठीक है। वह व्यक्ति ही उचित निर्णय ले सकते हैं जो समाज के बारे में जानते हैं, क्षेत्र की समस्याओं को समझते हैं, क्षेत्र विशेष में जब रहेंगे तभी जानेंगे कि उनके क्षेत्र के विकास में किन किन योजनाओं और कार्यक्रमों को अपनाया जाना जरूरी है। इस तरीके से अपने गांव का ही व्यक्ति प्रधानी का चुनाव लड़ सकता है और इस तरीके से एक प्रकार से वो प्रधान बनता है और उसके बाद में अपने क्षेत्र की समस्याओं को एक प्रकार से सरकार तक पहुंचाता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक प्रकार से थोड़ा सा हम पॉइंट को समझेंगे, ग्रामों में स्थानीय स्वशासन या panchayti rajvyavashtha क्या होती है।
ठीक है, देखिए ग्रामों में हम समझेंगे, ग्राम के एक आध दो फैक्टर्स को देखेंगे, फिर उसके बाद में हम नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें ग्राम स्तर के ग्राम पंचायत, जिला पंचायत मतलब और क्षेत्र पंचायत, इन तीनों के बारे में विस्तार से जान लेंगे। फिर सातवें चैप्टर में, यानी कि ये वीडियो, ये चैप्टर जो होगा तीन चैप्टर में मैं बांटूंगा, ठीक है। बाकी फिर उसके बाद में छोटे छोटे चैप्टर्स आपके आएंगे। ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा था। देखिए, ग्रामों में स्थानीय शासन या panchayti rajvyavashtha, लोकतंत्र panchayti rajvyavashtha का आधार स्तंभ होता है। यानी panchayti rajvyavashtha जो होती है एक प्रकार से इसका आधार स्तंभ क्या है? डेमोक्रेसी। panchayti rajvyavashtha शासन व्यवस्था का संचालन पंचायतों के द्वारा करता है। बलवंत राय मेहता एक व्यक्ति थे, उन्हीं की एक समिति थी, उन्हीं समिति के सिफारिश पर ये व्यवस्था जो ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत ये सब है, जिला पंचायत, ऐसे चुनाव की बात उन्होंने ही करी थी। सामुदायिक विकास कार्यक्रम पर पर्याप्त धनराशि व्यय हो चुकने के बाद क्या हुआ, इसकी जांच के लिए उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में एक समिति का निर्माण किया गया। सन उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी के अंत में अपनी रिपोर्ट में बलवंत राय मेहता की समिति ने कहा कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम की मूल कमी यही रही है कि जनता का इसमें सहयोग प्राप्त नहीं हुआ है। जनता एक प्रकार से इसमें डायरेक्ट रूप से हमारे समक्ष नहीं आई, जनता की समस्याएं हमारे समक्ष नहीं पहुंची। जब तक स्थानीय नेताओं को, को जिम्मेदारी और अधिकार नहीं सौंपे जाते हैं, जो, जो वहाँ के क्षेत्र के स्थानीय नेता हैं वो जानेंगे अपनी समस्याओं के बारे में, उस क्षेत्र के बारे में समझेंगे, ठीक है। संविधान के नीति निर्देशक तत्वों का राजनीतिक और विकास संबंधी लक्ष्य पूरा नहीं हो पाएगा। यानी जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, डीपीएसपी हैं, directive principles of state policy, उनको तभी आप लागू कर पाएंगे या उनके बारे में तभी आप सोच पाएंगे कोई राज्य जब एक प्रकार जनता के सुख दुख के बारे में जाने कि जनता कौन सुखी है कौन दुखी है। इसलिए विकेंद्रीकरण और सामुदायिक विकास कार्यक्रम के अंतर्गत ग्रामीण प्रशासन को सफल बनाने के लिए त्रिस्तरीय panchayti rajvyavasthaओं की स्थापना की जानी चाहिए, ऐसा बलवंत राय मेहता की समिति ने एक प्रकार से रिपोर्ट प्रस्तुत करी। तीन स्तर पर जो एक प्रकार से ग्रामीण स्तर पर जो पंचायत हो वो कौन सी हो, इसमें पहली एक प्रकार से उन्होंने बताई ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत में एक प्रकार से प्रधानिक चुनाव होता है, इसमें प्रधान बनते हैं, ठीक है, तो ये प्रधान। दूसरा होता है पंचायत समिति या जनपद पंचायत, जिसको आप बोलते हैं विकास खंड स्तर पर होता है, जैसे एक प्रकार से एक प्रखंड या ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक प्रमुख वगैरह होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या होते हैं, ब्लॉक प्रमुख, बीडीसी का चुनाव जानते हैं, तो बीडीसी चुनते हैं किसको, ब्लॉक प्रमुख को। तो यहाँ पर ब्लॉक प्रमुख बनते हैं वो एक प्रकार से, अच्छा यही ब्लॉक प्रमुख के अंडर में कई प्रधान होते हैं, तो ब्लॉक से ही एक प्रकार से बजट पास होता है, ये बात ध्यान रखिए। इसके अलावा जिला परिषद जिला स्तर पर होती है जिला परिषद, जिसके जिला पंचायती सदस्य का चुनाव होता है। जिला पंचायत के कई सदस्य होते हैं, वो सदस्य चुन करके एक प्रकार से जिला पंचायत के अध्यक्ष का निर्माण करते हैं, चुनाव करते हैं। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को नागौर में सबसे पहले, नागौर ये राजस्थान का एक इलाका है, उसी नागौर से पंचायती राज व्यवस्थाओं का श्री गणेश यानी सबसे पहले एक प्रकार से राजस्थान के नागौर स्थान, नागौर ज़िले से एक प्रकार से राजस्थान जो एक प्रकार से एक राज्य है, राजस्थान से के नागौर ज़िले से सबसे पहले एक प्रकार से 2 अक्टूबर की डेट को उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बलवंत राय मेहता की सिफारिश पर पंचायती राज व्यवस्थाओं का शुरुआत या श्री गणेश किया गया सबसे पहले। तो ऑब्जेक्टिव में प्रश्न खूब पूछता है। गाँव के लोग अपने शासन का उत्तरदायित्व तो स्वयं संभालेंगे। यह आवश्यक है कि गाँव के निवासी कृषि करते हैं, सार्वजनिक स्वास्थ्य, सफाई, शिक्षा, सिंचाई, पशुपालन, परिवहन, बाजार, हाट आदि से संबंधित विकास प्रक्रियाओं में सक्रिय रूप से भाग ले और उन्हें यह अधिकार प्राप्त होना चाहिए कि वे जो हैं, उनकी जो आवश्यकताएँ हैं, उनकी जो समस्याएँ हैं, उन समस्याओं को एक प्रकार से आवश्यकताओं को, अनिवार्यताओं को के विषय में स्वयं ही निर्णय लें कि हमको यहाँ पर क्या करना चाहिए, सरकार से हमको किस चीज़ की गुहार करनी चाहिए। ठीक है, अपनी आवश्यकताओं और अनिवार्यताओं के विषय में स्वयं ही निर्णय ले सकें। लोग अपने चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से स्थानीय नीतियों का निर्धारण करें। जनता की वास्तविक आवश्यकताओं का ध्यान रखने, रखते हुए उन्हें उनके अनुसार ही अपने कार्यक्रम को लागू करें। इस तरीके से जो प्रधान होता है वो हमारा चुना हुआ प्रतिनिधि होता है, वो सारी चीज़ों के बारे में जानता समझता है। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश को अपनाते हुए राज्य सरकार के माध्यम से अपनी अपनी सुविधा के आधार पर panchayti rajvyavashtha को पारित किया गया और राज्यों में इस व्यवस्था का स्वरूप अलग-अलग है। आप देखते हैं, अतएव इस व्यवस्था को समस्त देश में सुदृढ़ और अस्थायी बनाने एवं एक रूपता लाने के उद्देश्य से संसद ने संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम पारित किया, जो उन्नीस सौ तिरानबे में हुआ। ये लागू किया गया और इस panchayti rajvyavashtha को सुदृढ़ किया गया ताकि सभी राज्यों में एक जैसे एक प्रकार चुनाव की बात करी जाए। यह व्यवस्था त्रिस्तरीय व्यवस्था के रूप में जानी जाती है। तो बलवंत राय मेहता की जो समिति थी इसने त्रिस्तरीय panchayti rajvyavasthaओं की एक प्रकार से बात करी। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, क्षेत्र स्तर पर क्षेत्र पंचायत और जिला स्तर पर जिला पंचायत की एक प्रकार से बात की गई और ये अस्तित्व में आए। राज्यों की विधायिकाएँ संविधान के प्रावधानों के आधार पर panchayti rajvyavashtha राज की इन संस्थाओं को समुचित अधिकार देती है कि आपको क्या-क्या अधिकार हैं और क्या-क्या आपके लिए व्यवस्थाएं की जाएंगी। ठीक है, यहाँ पर अब ग्राम सभा या ग्राम पंचायत के बारे में थोड़ी जानकारी मैं आपको बता दूं ताकि एक प्रकार से अगली वीडियो का इंटरेस्ट आपका बना रहे। ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत के काम क्या होते हैं, इनका महत्व क्या होता है, इनके बारे में, इनका चुनाव कहाँ कहाँ पर होता है, कैसे होता है, पूरी जानकारी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ग्राम पंचायत और ग्राम सभा, देखिए ग्राम पंचायत और ग्राम सभा के बारे में समझें तो उत्तर प्रदेश में पंचायत राज व्यवस्था की मूल इकाई ग्राम सभा को बनाया गया है। पंचायत विधि अधिनियम उन्नीस सौ चौरानबे में कहा गया कि एक पंचायत क्षेत्र के लिए एक ग्राम सभा गठित की जाएगी, यानी कि एक पंचायत या एक ग्राम पंचायत के लिए एक ग्राम सभा बनाई जाएगी। उस ग्राम सभा में छोटे-छोटे गांवों को मिलाकर के एक पूरा का पूरा क्या बनाएगा, एक ग्राम सभा का निर्माण होगा।
इस अधिनियम में कहा गया कि राज्य सरकार प्रत्येक संभव स्थिति में एक हज़ार की जनसंख्या पर, यानी कि अगर एक हज़ार जनसंख्या है तो एक पंचायत क्षेत्र गठित करेगी, एक हज़ार जनता पे एक प्रधान होगा। यदि किसी ग्राम की जनसंख्या एक हज़ार से कम है तो अन्य ग्रामों को एक प्रकार से या ग्रामों के एक समूह को पंचायत क्षेत्र कहा जाएगा। यानी मान लेते हैं कोई गांव है, जैसे हमारा गांव है मोहनपुर, अब मोहनपुर में एक प्रकार से एक हज़ार से थोड़ी कम जनसंख्या है, हालांकि अब लगभग पूरी हो गई होगी लेकिन थोड़ी सी कम है, एक हज़ार से कम है। तो ऐसे में क्या करते हैं हम लोग, जो आरी बगल के गांव होते हैं, जैसे हमारे बगल में बानेपुर पड़ता तो बानेपुर का मिला लिया गया, इधर पूरे खुर्दा उसको मिला लिया गया, इधर कुछ थोड़ा सा और है, तो दो तीन चार गांव को मिला करके एकदम से क्या बन बना लिया गया, एक ग्राम पंचायत का गठन किया गया। तो कई ग्राम सभाओं के समूह को एक प्रकार से बना करके एक हज़ार जनसंख्या से ऊपर एक प्रकार से क्षेत्र वाले एरिया को वहाँ पर एक प्रधानी का चुनाव होता है। ऐसी दशा में ग्रामों के उस समूह में सर्वाधिक जनसंख्या वाले ग्राम के नाम पर ही उस ग्राम पंचायत क्षेत्र का नाम एक प्रकार से उस ग्राम सभा का नाम रखा जाता है। जैसे कि हमारे गांव का नाम जैसे बानेपुर या उस नहीं रखा गया, ग्राम सभा मोहनपुर। क्यों रखा गया? क्योंकि मोहनपुर एक प्रकार से जो है वो बड़ा है, वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा रहती है। क्योंकि मोहनपुर में लगभग पैंतालीस छियालीस घर ब्राह्मण हैं और लगभग आप देखिए पच्चीस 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 घर एक प्रकार से हरिजन हैं, पाँच छः घर मौर्या जी हैं, ठीक है, ऐसे ही आठ दस घर यादव जी हैं और ऐसे सात आठ घर जो है क्षत्रिय हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इतना जब लोग हैं और कुछ एक ब्राह्मण थोड़ा सा और ज़्यादा है, तो इस तरीके से मोहनपुर यही बना दिया गया, चूँकि एक प्रकार से ग्राम सभा। तो ग्राम स्तर पर ग्राम सभा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का अनुपम उदाहरण होगी। ग्राम की व्यवस्था में ग्राम सभा की वही स्थिति प्राप्त होगी जो स्थिति प्रदेश की संपूर्ण व्यवस्था में व्यवस्थापिका को प्राप्त होती है। ग्राम में निवास करने वाले वे सभी वयस्क व्यक्ति ग्राम सभा के सदस्य होंगे जिनका ग्राम मतलब जिनका नाम ग्राम की मतदाता सूची में अंकित होता है। कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है कि ग्राम पंचायत में अट्ठारह साल से अगर आप ऊपर हैं तो आप अपना एक प्रकार से जो वोटर आईडी उसमें एक प्रकार से ग्राम पंचायत की जो मतदाता सूची उसमें आप नाम अंकित करवाएंगे आधार कार्ड दे करके, और उसके बाद में आप वोट डालेंगे। तो एक प्रकार से आपको सारे अधिकार दे दिए जाएंगे जो एक प्रकार से एक व्यक्ति को मिलते हैं। तो मत डालने का अधिकार तो आप प्रधानी का चुनाव एक प्रकार से जो है कोई लड़ेगा उस जीतेगा, हर पाँच साल पर चुनाव होता है। अब पूरी प्रक्रिया मैं समझाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत के बारे में पूरा विस्तार से मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहले आप लोगों ने अगर शिक्षा शास्त्र वाली वीडियो नहीं देखी है 3rd semester की शिक्षा शास्त्र के एक प्रकार से model paper की, तो कल ये क्लास हुई थी, आप लोगों ने नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा। इसमें एक प्रकार से model paper पर चर्चा करी गई जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को रखा गया है, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।